Good evening everyone and welcome to education for you. Guys सभी का बहुत बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। ठीक uh, शाम छः बजे education for you live class पर। दोस्तों आज का जो क्लास है वो यूपी टेट के लिए है। 28 नवंबर को जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए एक पर्यावरण का बहुत ज़बरदस्त सा बहुत मॉडल पेपर हम लोग लेकर आए हैं। आप लोग अटेम्प्ट करिए इस पेपर को और आप बताइए क्या ये CTET का जो examination हुआ था, सॉरी यूपी टेट का जो examination हुआ था, अगर आप इसमें होते तो आप कितने नंबर लेकर आते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर सभी का स्वागत है, सभी का वेलकम है भाई। अमित मिश्रा जी हैं, नेहा पासवान जी हैं। भाई नेहा पासवान जी तबीयत ठीक है आपकी सभी की? रितु राज जी भी हैं और मैथमेटिक्स क्लासेस भी आ चुके हैं। चलिए भाई हार्दिक अभिनंदन है, हार्दिक स्वागत है। एक बहुत ज़बरदस्त सेशन आप लोगों के सामने यहाँ पर है। हालांकि आप लोगों को हमने पहले भी सूचित किया है, सुशील यादव जी, रोहित जी, संजीव जी, अजय गिरी जी हैं, नेहा पासवान जी हैं, श्रद्धा साहू एंड परी Modi ji. Good evening, good evening Pari Modi ji. देखिए जल्दी आप लोगों के लिए एसएसटी की क्लासेस आने वाली है, एक पूरा कोर्स आने वाला है। तो भैया जो सोशल साइंस के बच्चे हैं उन लोगों के लिए गुड न्यूज़ भी है कि हाँ उनके लिए हम लोग यहाँ पे एक फुल एक फुल वेल डिज़ाइन कोर्स आप लोगों को प्रोवाइड करने वाले हैं। सोशल स्टडी वाले बच्चों के लिए भी बहुत कुछ आ रहा है। हालांकि कुछ वीडियो साइंस वाले बच्चों के लिए भी आ रहे हैं। पेपर टू की हम बात कर रहे हैं आज। इसके बाद जो रात नौ बजे मेरी क्लासेस होगी वहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं मैथ्स pedagogy को। किसके लिए? CTET जो दिसंबर examination हो रहा है उसके लिए हम रात नौ बजे मैथ्स pedagogy को डिस्कस करेंगे। तो आप लोग आ जाएं भी सभी लोग और उसके बाद मुझे कंफर्मेशन करें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें जो भी इस क्लास का इंतजार कर रहे हैं उनके उन तक ये वीडियो पहुंचा दीजिए। हालांकि ये कहते हैं निम्नलिखित में से किस प्रदेश में रेडियर पाया जाता है? रेडियर क्या होता है दोस्तों? रेडियर मानसून में, टेगा में, टूड्रा प्रदेश में या गर्म स्थलों में पाया जाता है। रेडियर एक जानवर का नाम है। चलो पहले आप लोग अटेम्प्ट करेंगे दोस्तों जल्दी से। सर मैथ्स का प्रैक्टिस कब होगा? संगीता साहू जी आज रात नौ बजे, आज ठीक रात नौ बजे इसी प्लेटफॉर्म पे यहीं पे मैथमेटिक्स का प्रैक्टिस सेट लगाया जाएगा। प्रैक्टिस सेट वन आज आपके लिए आ रहा है। CTET के लिए भी हाँ बिल्कुल भाई, देखिए सुभाष कुमार जी CTET के लिए काम आ सकता है, हंड्रेड परसेंट आ सकता है, पर ये यूपी टेट की क्लास है, पर ये CTET में भी वर्क करेगी। हाँ DSSSB के लिए भी काम आएगा भाई। इन्वायरमेंटल स्टडी का सेक्शन अगर आप देख पा रहे हैं, अगर सुपर टेट में भी आ रहा है ना तो वहाँ भी काम आएगा ये। चलिए दोस्तों देखिए यहाँ पे अगर हम लोग बात कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर वन है, ये कहता है निम्नलिखित में से किस प्रदेश में रेडियर पाया जाता है? तो देखिए रेडियर कहाँ पाया जाता है? तो रेडियर एक्चुअली आपको बता दूं ऑप्शन नंबर सी टुड्रा प्रदेशों में पाया जाने वाला एक जानवर है, हम लोग कह सकते हैं। रेडियर का रंग और आकार जो होता है उसके स्थान के अनुसार अलग अलग होता है। अलग अलग जगह पाए जाने वाले रेडियर जो होते हैं अलग अलग रंगों के होते हैं, अलग अलग आकार के होते हैं। और बहुत सारे समुदाय ऐसे भी हैं जो रेडियर को अपना धार्मिक महत्व भी उनमें होता है ऐसा मानते हैं। ये याद रखिएगा, पहला प्रश्न था, बहुत धमाकेदार प्रश्न था और आई थिंक आप सभी का जवाब आया होगा सही। निम्नलिखित में से कौन सा एक शीतोष्ण घास का प्रदेश नहीं है? आप बताएंगे निम्नलिखित में से कौन सा शीतोष्ण घास का प्रदेश नहीं है? अजीत कुमार जी बहुत स्वागत है भाई।
मीनाक्षी त्रिपाठी जी नमस्कार, स्वागत है अजय गिरी जी यहाँ पर आपका भी। निम्नलिखित में से कौन सा एक शीतोष्ण घास प्रदेश नहीं है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर दूसरा है। आ, दूसरा कहने का मतलब यहाँ पर ये है, हाँ तो देखिए यहाँ पे विश्व में शीतोष्ण घास प्रदेशों के नाम अगर आप लोग देखेंगे तो देखिए डाउन्स, डाउन्स एक आपका शीतोष्ण घास प्रदेश है, ठीक है। ये कहाँ पर है आप जानते भी हैं, डाउन्स को, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में है। कहाँ पे है ये? ये ऑस्ट्रेलिया का है। कहाँ का है दोस्तों? ये ऑस्ट्रेलिया का, याद रखिएगा, है ना। अब हम चलते हैं पेरियर्स। पेरियर्स जो है दोस्तों ये, ये भी अगर हम लोग देखेंगे तो ये यूएसए का है। किसका है ये? यूएसए में देखने को मिलता है। अब हम चलते हैं पंपस। पंपस आपको देखने को मिलता है एक्चुअली अर्जेंटीना में। कहाँ मिलता है? अर्जेंटीना में। और इसके बाद हम चलते हैं कंपस। तो कंपस एक्चुअली मैं आपको बता दूं शीतोष्ण घास प्रदेश है ही नहीं, तो मैं यहाँ इसे रिप्रेजेंट नहीं करना चाहूँगा, इसे नहीं समझाना चाहूँगा क्योंकि यही राइट आंसर है। ये शीतोष्ण घास प्रदेश नहीं है। जनसंख्या के अनुसार से बृहत्तम महाद्वीप कौन सा है आप ये बताइए। अगर जनसंख्या के अकॉर्डिंग अगर आप महाद्वीप की सूची बनाएंगे तो कौन सा महाद्वीप किस तरीके से बनेगा आपको ये बताना है जनसंख्या के आधार पर। चलिए जवाब दे देंगे आप लोग। चलिए भाई, good evening, good evening Preeti Paswan ji, good evening and good evening everyone. देखिए काफ़ी कम लोगों को पता है कि आज ये क्लास यहाँ पर हो रही है, तो ये काम आप लोगों को करना है दोस्तों। यहाँ पे सभी को बताना है कि ये क्लास अब यहाँ पर छः बजे हेल्ड की जाएगी। विक्रम भास्कर जी क्या कहते हैं, DSSSB के लिए CTET, देखिए DSSSB के लिए CTET के नंबर जो होने चाहिए वो 90 नंबर होने चाहिए। अगर DSSSB का एग्जाम आप देने जा रहे हैं तो जनरल कैटेगरीज में है तो आपके पास कम से कम 90 नंबर होने चाहिए। एक्चुअली देखिए क्या होता है, एशिया यहाँ पर अगर बृहत्तम महाद्वीप की बात कर रहे हैं, सबसे जनसंख्या के आधार में सबसे ज़्यादा इसमें होगा तो वो एक्चुअली एशिया है। एशिया सबसे बड़ा महाद्वीप है, आप लोग जानते हैं। जनसंख्या की बात करेंगे तो 59.69% के आसपास जनसंख्या निवास करती है अगर पूरे वर्ल्ड की आप बात कर रहे हैं। अफ्रीका महाद्वीप में सोलह परसेंट छत्तीस, थर्टी सिक्स के आसपास जनसंख्या निवास करती है। यूरोप की बात करेंगे तो 9.94% निवास करती है। उत्तरी अमेरिका की अगर हम बात करेंगे तो 7.79% के आसपास निवास करती है। तो आप इसके आधार से आप देख लीजिए कि सबसे बड़ा महाद्वीप जनसंख्या के आधार पर कौन सा है, तो वो एशिया है। कौन सा है? एशिया है दोस्तों, याद रखिएगा। भारत में एक्चुअली थारू जनजाति कहाँ निवास करती है? थारू जनजाति भारत में कहाँ निवास करती है आपको ये बताना है। सर नौ बजे क्लास नहीं होगा क्या? आ, नहीं भाई रुपेश कुमार जी, नौ बजे मैथमेटिक्स का क्लास होगा आज। नौ बजे जो होगा वो मैथमेटिक्स का क्लास होगा। उमेरा खान जी कह रहे हैं हम सभी बुलाए हैं, आते हैं सब। चलिए ठीक है, ठीक है उमेरा जी। एक्चुअली देखिए क्या होता है, भारत में थारू जनजाति कहाँ पर निवास करती है आपको ये बताना। थारू जनजाति, देखिए थारू जनजाति एक्चुअली ये आ, ये एक्चुअली थी उत्तर प्रदेश की। कहाँ की है? उत्तर प्रदेश की है। उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्रों में ज़्यादातर जो है ना थारू जनजाति पाई जाती है। पर क्या हुआ था, ये उत्तर प्रदेश में नहीं पाई जाती है मात्र, ये थारू जनजाति नेपाल में भी पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है थारू जनजाति जो होती है एक्चुअली ये नेपाल में भी पाई जाती है। यही थारू जनजाति उत्तराखंड में भी पाई जाती है, पर थारू जनजाति मुख्यतः जो संबंधित है वो उत्तर प्रदेश से है, इसलिए आपको इसका सही जवाब डी लगाना चाहिए। Uttar Pradesh is absolutely right answer. हाँ, अगर आपके पास इन फ्यूचर उत्तर प्रदेश ना दिया हो तो आप उत्तराखंड भी लगाकर आएंगे तो सही होगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आ गया है, भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ पर स्थित है भैया? भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर पाँच है, जल्दी से मुझे बताएंगे भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ पर स्थित है? भिलाई इस्पात संयंत्र क्वेश्चन नंबर पाँच है, जल्दी से मुझे बताएंगे कहाँ है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड। ये एक कारखाना है। ये क्या है दोस्तों? ये एक कारखाना है जिसका नाम है भिलाई इस्पात संयंत्र। ये एक कारखाना है और भिलाई इस्पात संयंत्र जो है ये छत्तीसगढ़ में देखने को मिलता है। पहले ये मध्य प्रदेश में हुआ करता था, जब डिवाइडेशन नहीं हुआ था छत्तीसगढ़ का मध्य प्रदेश से, तब ये भिलाई इस्पात संयंत्र आपको कई पुस्तक जो पुरानी होगी उनमें मध्य प्रदेश लिखा हुआ मिलेगा, पर उसके पश्चात जब ये डिवाइडेशन हुआ तो यहाँ पर कहीं ना कहीं भिलाई इस्पात संयंत्र जो है छत्तीसगढ़ चला गया और ये कारखाना है और एक इस्पात उत्पादक संयंत्र भी है। यहाँ इस्पात बनाया जाता है, रेलों का उत्पादन किया जाता है, मतलब रेलों के इंजन, डिब्बे आदि चीज़ें बनाई जाती है। हाँ, अगर ये कब खोला गया था तो बात थी उन्नीस सौ पचपन की, उन्नीस सौ पचपन की बात थी जब ये खोला गया था, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कहाँ पर है बताइए भाई। महिलाओं के लिए आरक्षण तो कहाँ कहाँ है आप लोग बता दीजिए। मेरे हिसाब से एक एसएमसी बनाई थी, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी। हालांकि देखिए आप लोगों को बता दूं, मैंने एक वीडियो आप लोगों के लिए क्रिएट किया है, एक वीडियो आप लोगों के लिए बनाया था मैंने, जिसमें हमने आपको बताई थी यूपी टेट की एलिजिबिलिटी के बारे में। तो हाँ, अगर यूपी टेट की एलिजिबिलिटी के बारे में आपने अभी तक नहीं जाना है, आपने नहीं पढ़ा है, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा। इसके बाद वो वीडियो आप लोग देख लीजिएगा। सीटेट वाले क्लास अटेंड कर सकते हैं क्या भाई? देखिए नाच खान जी हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बहुत अच्छे क्वेश्चन से आ सकते हैं ये। एक्चुअली देखिए क्या होता है, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कहाँ पर है? क्वेश्चन नंबर छः है और छः का जो जवाब आप लोग देंगे दोस्तों, ये जवाब आएगा आपका बी, पंचायती राज व्यवस्था में, है ना। पंचायती राज व्यवस्था में अगर आप देखेंगे तो भारत की अगर आप बात कर रहे हैं तो हाँ, यहाँ पर महिला महिलाओं के लिए आरक्षण है। अब बात यह है कि कितने परसेंट आरक्षण है, तो देखिए पंचायत में तैंतीस परसेंट महिलाओं को आरक्षण प्राप्त है, थर्टी थ्री परसेंट महिलाओं को आरक्षण दिया गया है। हालांकि आप लोग जानते हैं एक संविधान संशोधन था जिसको हम जानते हैं तिहत्तरवां संविधान संशोधन। तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है ये था चौबीस अप्रैल, कब आया था भैया ये? चौबीस अप्रैल Nineteen ninety two, nineteen ninety two, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ बयानवे, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ बयानवे में पंचायती राज व्यवस्था को न केवल एक नई दिशा प्रदान किया था इस तिहत्तरवें संविधान संशोधन ने, बल्कि ये महिलाओं के बारे में आरक्षण की भी बात की थी। तो आई थिंक जब आपसे पूछा जाए कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है तो पंचायती राज से संबंधित है। ये भी चीजें याद रखिए, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन में बिल्कुल आएगा। सुनीता कुमारी जी हंड्रेड परसेंट सीटेट में भी काम आएगा। हालाँकि जब हम क्लासेस करेंगे इसके बाद तो सीटेट और UPTET की दोनों साथ में करेंगे, पर अभी जब आप रात नौ बजे आएंगे तो केवल और केवल CTET के लिए क्लासेस आ रही है, जो मैथ्स pedagogy की है, बहुत बढ़िया है, बहुत अमेजिंग क्लासेस हैं। हाँ सर, आज सब यही होंगे क्लास, सुना अकेडमी बनाई है। हाँ मंजू अहवाल जी, वहाँ पे अब क्लासेस होगी भी नहीं, आपको बता दें वहाँ पे क्लासेस नहीं होगी अब, ठीक है। एक्चुअली या आज से वहाँ पे क्लासेस नहीं होगी। आ, किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति के लिए कम से कम क्या उम्र होनी चाहिए, आप ये बताइए। कोई राज्य का राज्यपाल है, इसकी नियुक्ति के लिए कितना आ, एज होनी चाहिए, आपसे ये पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अगर हम देखें तो आ, सातवें नंबर का प्रश्न है और सातवें नंबर का जवाब आएगा सी, थर्टी फाइव ईयर। कितना आएगा आपके पास? Thirty five year. Thirty five year इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर है। कितना आएगा इसके पास? थर्टी फाइव ईयर गाइस। हाँ हाँ, देखिए MPTET के लिए काफ़ी काम आएगा ये। महिला किस राज्य की राज्यपाल की नियुक्ति जो होती है कम से कम क्या उम्र होनी चाहिए, तो थर्टी फाइव ईयर्स की एज होनी चाहिए। थर्टी फाइव इसके लिए राइट आंसर है दोस्तों। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट ले लेते हैं। कहते हैं सूची वन और सूची दो में आ, सुमलन करते हुए सही कूट को चुनिए। ये कहते हैं भारतीय संघ, राज्य, नगर निगम और ग्राम पंचायत। चलिए इस कूट को आप मिलान करके देंगे मुझे। क्वेश्चन नंबर एट है और फिर मैं आपको एक चीज़ें समझाऊंगा जिससे आप लोगों का ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। चलिए आंसर्स करिए आप लोग पहले। चलिए बहुत बढ़िया भाई Neha ji very good, Ajay Giri ji, Sharda Sahu ji यहाँ पर है, डी के एस निगम है यहाँ पर। चलिए डी के एस निगम जी कहते हैं कि सी को लॉक कर दिया जाए। देखते हैं डी के एस निगम जी सी सही होता है कि। देखिए भारतीय संघ की हम बात करेंगे तो भारतीय संघ का अगर आप यहाँ पे मिलाएंगे तो प्रधानमंत्री ही मिलेगा। राज्य का राज्यपाल ही होता है, राज्य का क्या होता है, राज्यपाल होता है, मतलब यहाँ पे मिलान होगा सी के साथ। नगर निगम में मेयर होता है और ग्राम पंचायत में सरपंच होता है। तो इसके आधार में अगर हम लोग बात करेंगे तो मेरे हिसाब से ए वाला जाएगा। देखिए भारतीय संघ प्रधानमंत्री, राज्य के लिए राज्यपाल सी, नगर निगम के लिए आपका डी मेयर और ग्राम पंचायत के लिए सरपंच आपका बी। तो ये चीजें आ जाती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब बनकर आता है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रथम प्रयोग कहाँ पर और कब किया गया था? हालांकि देखिए इस क्वेश्चन में अपवाद रहा है।
इस क्वेश्चन में क्या रहा है, इस क्वेश्चन में अपवाद रहा है, आपको बता दूं, और इसकी ये जब क्वेश्चन यूपी टेट में आया हुआ था तब भी अपवादित था, पर इसका जो सही आंसर लिया गया था वो डी लिया गया था, केरल 1959 का इस। जबकि इससे पहले भी इसका इस्तेमाल किया जा सक-, जा चुका था, आपको बता दें हम लोग। आ, यहाँ पे बिल्कुल कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई व्हाट्सअप ग्रुप कहाँ पर मिलेगा, तो भाई व्हाट्सअप ग्रुप मिलेगा, आप लोग देखिए उसको ध्यान से पूर्वक। व्हाट्सअप और टेलीग्राम दोनों ग्रुप होगा, ये पीडीएफ आपका टेलीग्राम तक भी कल पहुंचेगी, आप देखिएगा। ये कहता है नगर निगम द्वारा आ, कौन सा कर लगाया जा सकता है, आप बताइए। नगर निगम के द्वारा कौन सा कर लगाया जा सकता है, चुंगी कर, मनोरंजन कर, गृह कर या उपयुक्त सभी। तो देखिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो था वो डी में होना था, डी वाला बी में होना था। पहली बात तो आपको बता दूं दसवें नंबर का प्रश्न है, तो दसवें नंबर का जो प्रश्न आएगा भैया वो उपयुक्त सभी आएगा। आपका बता दूं यहाँ पे चुंगी कर, मनोरंजन कर, गृह कर जो होते हैं, सारे कर जो होता है नगर निगम लगाता भी है और वसूलता भी है, आपको याद है। सन 1853 में भारत की पहली यात्री ट्रेन चली थी। आप ये बताइए, हम सन की बात करेंगे, 1853 में भारत की पहली यात्री ट्रेन चली थी, भैया कहाँ चली थी आप बताइए, क्वेश्चन नंबर 11 है। हालांकि देखिए ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, बहुत अमेजिंग है। अगर हम यहाँ पे ट्रेन की बात करें तो ये प्रश्न पूछा जा चुका है और बार बार बनता है, आपको पता है। सुनीता कुमारी जी बिल्कुल सही कह रही है, वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए, बिल्कुल सही है। देखिए दोस्तों क्या होता है, ये बात थी 16 अप्रैल की। कब की बात थी ये? 16 अप्रैल की बात थी, 16 अप्रैल 1853, 16 अप्रैल 1853 की ये बात थी जब पहली बार ट्रेन चली थी। अब इस समय आप देख पा रहे होंगे कि 16 अप्रैल 1853 में देश तो आज़ाद नहीं था, ब्रिटिश सरकार थी उस समय, तो ये ट्रेन चलाई गई थी और समय था तीन बजकर पैंतीस मिनट का, तीन बजकर पैंतीस मिनट का समय हो रहा था और उस समय क्या था, ये ट्रेन को चालू किया गया और ये चलाई गई मुंबई से थाने, यानी बम्बई से थाने के बीच चलाई गई। 20 डिब्बे की ट्रेन थी। कितने डिब्बे थे? 20 डिब्बे की ट्रेन थी। उस वक्त इसमें 400 यात्री ने सफर किया था और ये ट्रेन जो थी ये 34 किलोमीटर की महज दूरी तय की गई थी। कितने की थी? 34 किलोमीटर की महज दूरी इसने तय की गई थी। भाई आप सोच सकते हैं, 400 यात्री, 20 डब्बे, 34 किलोमीटर, तीन बजकर पैंतीस मिनट का समय, 16 अप्रैल 1853 का ये समय था, जिस समय हमने ये आपको बताया कि भाई बम्बई टू थाने की ट्रेन चलाई गई थी, ब्रिटिश शासनकाल में चली थी। हालांकि जो ट्रेनों का जाल बिछाया था वो ब्रिटिश शासन ने बिछाया था। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? भैया सबसे बड़ा पशु मेला आप बताएंगे।
आपको पता है दोस्तों ये एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला है और एक महीने चलता है। कितना महीने चलता है ये मेला? कम से कम एक महीने चलता है। कितने महीने चलता है? एक महीने चलता है। और इस मेले का नाम है सोनपुर मेला। भैया यहाँ पे जो पशुओं का सबसे बड़ा मेला है वो सोनपुर मेला है। अब ये सोनपुर कहाँ है आप लोग ये सोच रहे हैं तो आपको बताना चाहूंगा बिहार। कहाँ पे है? बिहार में है। सोनपुर कहाँ पे? बिहार में है। और बिहार में ये जो मेला है पूरे एक साल तक चलता है, ओ एक महीने तक चलता है, सॉरी फॉर दैट। और एक्चुअली बता दें आपको ये सबसे एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला है, याद रखिएगा, आ सकता है क्वेश्चन। राष्ट्रीय एकता परिषद की स्थापना कब हुई थी आप बताएंगे? राष्ट्रीय एकता परिषद जिसे एनआईसी कहते हैं, क्या कहते हैं? एनआईसी। इसका गठन कब हुआ था? ये क्वेश्चन आ चुका है। एक्चुअली इसका उद्देश्य क्या था आपको बता दूं पहले, जब तक आप लोग सोच रहे हैं इसका उद्देश्य बता देता हूं आपको। इसका उद्देश्य था सांप्रदायिकता, जातिवाद, क्षेत्रवाद, भाषा की जो आप बुराइयां हैं ना इन्हें खत्म करना, ठीक है, इन्हें खत्म करना। हाँ, इसकी जो पहली बैठक आयोजित की गई थी वो 1962 में की गई थी। उन्नीस सौ बासठ में पहली बैठक इसकी आयोजित हुई थी जहां सांप्रदायिकता, जातिवाद, क्षेत्रवाद और भाषावाद के ऊपर बात की जाएगी, ये बताया गया था। और ये एकता परिषद की स्थापना 1961 में हुई थी, 1961 में हुई थी। ये जवाब आपका बहुत सही है। अगला क्वेश्चन आ जाता है, अगला क्वेश्चन आ जाता है, कहते हैं समता, समता का अधिकार का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में होता है? ठीक है, जल्दी बताएंगे किस अनुच्छेद में होता है दोस्तों। यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं चौदह नंबर का प्रश्न, चलिए वेरी गुड। आ, हो सके तो भाई वीडियो को आप लोग शेयर कर दीजिएगा। आज का पहला क्लास है, पहला वीडियो है ये, हालांकि आ, कम लोग इसे जानते हैं आज। तो यहाँ पे देखिए अभी आप लोगों के लिए अब मल्टीपल वीडियोस आ रहे हैं, आप चिंता ना करें। आ, साइंस का भी आ रहा है, सभी चीज़ का आ रहा है, तो बहुत ज़बरदस्त वीडियो आने वाले हैं। आपको बता दूँ चौदह नंबर का प्रश्न है, चौदह नंबर का डी जवाब आएगा चौदह से अठारह। अनुच्छेद अगर हम बात कर रहे हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, चौदह से अठारह इसके लिए सही जवाब होगा। समता के अधिकार का उल्लेख जो होता है संविधान के चौदह से अठारह में उल्लेख होता है। सर आपकी क्लास की जानकारी बहुत लोगों को नहीं है, छः बजे वाली से यूट्यूब में। हाँ निवेदिता राय जी, ये तो आप सही कह रही है, you are absolutely right Nivedita ji, बिल्कुल सही कहा आपने। और अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश में लचीला संविधान है? चलिए पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन आप लोग कोशिश करेंगे, किस देश में लचीला संविधान है? आ, सुनीता कुमारी जी कह रही है इसी दिन का इंतजार था भाई, क्यों था पर सुनीता जी आप ये बताइए, जल्दी से आंसर देंगे आप लोग, जल्दी से आंसर देंगे। यहाँ पे रूपम यादव जी हैं, डीकेश निगम जी हैं, ममता जी हैं, पूजा जी यहाँ पर हैं, चंद्र पासवान जी है, बहुत बढ़िया भाई चंद्र पासवान जी। एक्चुअल देखिए क्या होता है, किस देश में लचीला संविधान है, तो देखिए भारत का संविधान लचीला भी है, कठोर कठोर भी है। वो इसलिए है क्योंकि इन्होंने विभिन्न देशों से अलग अलग चीज़ें ले ली है। तो यहाँ पे भारत की अगर आप बात कर रहे हैं तो हाँ भारत का देश संविधान लचीला भी है और कठोर भी है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की हम बात करेंगे तो ये आएगा यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम इसके लिए राइट आंसर आएगा। किस देश में लचीला संविधान लागू हुआ है? तो हाँ, यूनाइटेड किंगडम में ये लचीला संविधान लागू हुआ है। ऑप्शन नंबर पंद्रह है, पंद्रह का जवाब आपके पास बी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा अचल जीव का उदाहरण है? आप ये बताइए, अचल जीव का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, काइटन, इक्नस, यूकेलिप्ट, यूपे, सॉरी, यूपेलिया केटला। तो आई थिंक ये बहुत ही ऑड है, लीची, यहाँ पे ये चीजें हैं। तो देखिए इसका सही जवाब जो आता है सिक्सटीन नंबर का, वो सी जवाब आएगा। क्या आएगा भैया? सी जवाब आएगा, जो बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है प्रोटीन अणुओं की इकाई कैसी होती है? जल्दी से मुझे बताएंगे प्रोटीन अणुओं की इकाई कैसी होती है। आपको बताना है एमिनो अम्ल, विटामिन, ग्लूकोज या वसा अम्ल। जल्दी से जवाब देंगे। प्रोटीन अणुओं की इकाई कैसी होती है? देखिए एनवायरमेंटल स्टडी में यहाँ पर साइंस का प्रश्न आ चुका है। जल्दी से देखते हैं कौन जवाब देता है इसका। बहुत बढ़िया संजना जी, वेरी गुड। एंड इसका पहला जवाब अभी तक नहीं मिल पाया है मुझे, आई एम वेटिंग। चलिए अगर सत्रह नंबर की अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे, देखिए यहाँ पे संचिता शुक्ला जी, अभी क्लास है ना, नौ बजे रात को क्लास होगी मैथ्स की, नौ बजे होगी। मुन्नी पूर्वी जी का पहला जवाब सबसे बढ़िया, सबसे फास्टेस्ट जवाब है। ये कहती है एमिनो एसिड, एमिनो एसिड या एमिनो अम्ल जिन्होंने कहा है, बिल्कुल एक नंबर आप लोग जोड़ लीजिए अपने, बिल्कुल एक नंबर के आप यहाँ पर हकदार बनते हो दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा अंगक पादप कोशिकाओं में अनुपस्थित होता है? आपको ये बताना है कौन सा अंगक जो होता है पादप कोशिकाओं में अनुपस्थित होता है, पादप कोशिकाओं में नहीं होता है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर एटीन। हालांकि अठारहवें नंबर की आप लोग बात कर रहे हैं दोस्तों, तो सही जवाब आता है बी, यहाँ पर तारककाय जो है एक्चुअली ये आपके पादप कोशिकाओं में उपस्थित नहीं होता है। अगर आप यूपी टेट का एग्जाम देने जा रहे हैं तो थोड़ी साइंस भी आपकी तैयार होना चाहिए, थोड़ी क्या अच्छी खासी होनी चाहिए। देख रहे हो ना, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, ऐसे प्रश्न पूछता है यूपी टेट, कंप्लीटली साइंस के क्वेश्चन डालता है। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है आप ये बताइए। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? उन्नीस नंबर का प्रश्न है, आपको बताना है यहाँ पे। उन्नीस नंबर का प्रश्न, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो उन्नीस नंबर के प्रश्न की बात करें तो यकृत, लीवर जो आपका होता है, यकृत लीवर जो आपका होता है, ये मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि है। सबसे बड़ी ग्रंथि जो हमारे शरीर की है वो लीवर है दोस्तों। ये कहते हैं उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन है? जल्दी बताएंगे उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन है दोस्तों?
डी के एस निगम जी बिल्कुल आपने भी बताया होगा, पर जो कमेंट्स मुझे पहले विजिबल दिया ना उसका नाम मैंने लिया। चलिए जल्दी से जवाब देंगे भाई, आप तो उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, काफ़ी ऐसे लोग हैं जो उत्तर प्रदेश में रहते हैं, तो फिर क्या चीज़ है। आ, सर साइकोलॉजी की क्लास कब से है? देखिए सेठ जी, रोज़ाना क्लासेस चेंज होगी, हर एक सब्जेक्ट में क्लासेस आएगी, आप परेशान ना हो, आप परेशान ना हो। आ, ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी सारस क्रेन है, सारस क्रेन है दोस्तों, सारस क्रेन है इसका उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी, याद रखिएगा सारस क्रेन। बहुत बढ़िया है, अच्छा जवाब है आप लोगों का, that's a very good. Khushboo Yadav ji बहुत बढ़िया आप कर रही हैं, मंजू जी हैं, रिंकी जी हैं, डी के एस निगम जी यहाँ पर मौजूद हैं, वेरी गुड गाइस। अगला प्रश्न देखते हैं, ये कह रहा है पूर्वा, पूर्वा किस अधिवास में शामिल है आप बताएं, पूर्वा किस अधिवास में, अधिवास में शामिल है? इक्कीस नंबर का प्रश्न है। चलिए भाई यहाँ पे अगर आप जवाब दे रहे हैं पूर्वा किस अधिवास में शामिल है, तो आपको बता दूं ग्रामीण, ग्रामीण अधिवासों में शामिल होता है। किस अधिवासों में होता है? ग्रामीण अधिवासों में होता है। बिल्कुल लॉक कर दीजिए, बिल्कुल लगा दीजिए भाई मोहर यहाँ पे, ये सही जवाब आता है ग्रामीण अधिवास। क्या आता है? ग्रामीण अधिवास आता है। कौन सा ज्वालामुखी पर्वत है? आप ये बताइए कौन सा ज्वालामुखी पर्वत है, आपको ये बताना है कौन सा एक ज्वालामुखी का पर्वत है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, देखिए बाईस नंबर की आप बात कर रहे हैं तो किलिमंजारो, किलिमंजारो जो है एक ज्वालामुखी पर्वत है, ये आप भी जानते हैं, ये सभी लोग जानते हैं। ये ज्वालामुखी पर्वत कौन है? Kilimanjaro. Kilimanjaro is absolutely right answer. एक नंबर का सवाल है, किलिमंजारो यहाँ पर एक ज्वालामुखी पर्वत है। Option number B is absolutely right. Elephanta द्वीप अव्यवस्थित है, आप बताएंगे भाई एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर है? ट्वेंटी थ्री है। वेरी गुड यार गाइस, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत अमेजिंग आप लोग कर रहे हैं। तेईस नंबर का प्रश्न है, आप लोग जवाब देंगे यहाँ पे क्या होता है, एलिफेंटा द्वीप समूह कहाँ पर है? तो ये सही जवाब इसका था ए, मुंबई तट। मुंबई तट, मुंबई तट is absolutely right answer. Mumbai तट इसके लिए सही जवाब है दोस्तों। आपको बता दूं एलिफेंटा द्वीप समूह कहाँ पर है, ये मुंबई तट में है। मानसूनी वन पाए जाते हैं जहां वर्षा होती है, आप बताएं मानसूनी वन कहाँ पर पाए जाते हैं, आप ये बताइए जहां वर्षा कितनी होती है। या हम उल्टा इसका पूछे कि मानसूनी, मा, मानसूनी वनों में कितनी वर्षा होती है। दो तरीके से हम इसे पूछ सकते हैं, दो तरीके से हम इसे पूछ सकते हैं दोस्तों।
तो देखिए एक्चुअली अगर हम बात कर रहे हैं मानसूनी वनों के बारे में हम बात कर रहे हैं तो मानसूनी जो वन होते हैं दोस्तों आपके आ, वो पाए जाते हैं आपके जहाँ पर बारिश होती है लगभग 70 से 200 सेंटीमीटर के आसपास होते हैं, उन, उन वनों को हम लोग मानसूनी वन कहते हैं। क्या कहते हैं? मानसूनी वन कहते हैं। आप लोगों को एक कमेंट बॉक्स में जवाब बताना है कि सबसे अधिक बारिश कहाँ होती है, जल्दी बताएं, भारत देश में सबसे अधिक बारिश कहाँ होती है? पहले नाम था चेरापूंजी का, चेरापूंजी का नाम चला करता था। जब आपने एक्चुअली स्कूल में अध्ययन किया होगा तो चेरापूंजी सर्वाधिक बारिश वाला स्थान था, पर आज नहीं है। आज चेरापूंजी से ही कुछ किलोमीटर दूर के आसपास कुछ यहाँ पर जो है, सर ये क्लास पाँच बजे से कराइए। सुनीता कुमारी जी क्यों छः बजे, आपको क्या काम है आप ये बताइए पहले। सत्तर सेंटीमीटर, सत्तर से दो सौ सेंटीमीटर के आसपास ये मानसूनी वन पाए जाते हैं जहाँ बारिश होती है। सत्तर से दो सौ सेंटीमीटर की बारिश होती है वहाँ पर ये मानसूनी वन पाए जाते हैं। ये कह रहे हैं करबी एंगलोग पठार विस्तार में है, ये कहाँ पर है बताइए? कार्बी, जल्दी से बताएंगे, कार्बी एंगलोग जो है ये पठार कहाँ पर है? बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन था ये, और ये नाम है एक प्रायद्वीप पठार का। किसका नाम है भैया? ये नाम है एक प्रायद्वीप पठार का। आपको बता दूं ऑप्शन नंबर सी इसके लिए सही जवाब है, प्रायद्वीप पठार। आगे चलते हैं। संसार में सर्वाधिक समस्याकारी जलीय खरपतवार जिसे बंगाल का आतंक भी घोषित कर दिया गया है वो क्या है? जल्दी से बताएंगे, बंगाल का आतंक भी घोषित कर दिया गया है, ये क्या है? भाई आप सभी जानते हैं कि बंगाल का आतंक, जिसे बंगाल का आतंक बताया गया है वो क्या है? तो देखिए बंगाल का आतंक इसलिए कहा गया था कि बंगाल में लाई गई थी और इसे लगाया गया, तो भाई ये दस गुना तेजी से वृद्धि करती है। आपको पता है ये पूरे पूरे बंगाल में इस तरीके से फैल चुका है, जिस तरह से भाई कहना चाहिए कि पूरे एरिया को कवर कर लिया है ना जलीय क्षेत्रों को, और वह है जलकुंभी। इसलिए जलकुंभी को कहीं ना कहीं यहाँ पे बंगाल का आतंक बताया गया है, बंगाल का आतंक कहा गया है। हालांकि अमेरिका से लाई गई थी ये, दक्षिण अमेरिका से लेकर आई गई थी, अमेरिका से नहीं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, सत्ताईस का जवाब देंगे। वायरस एक अजैविक होने के लक्षण क्या होते हैं, है ना? जो सिम्टम्स होते हैं वायरस बीइंग अबायोटिक, आप ये बताएंगे ये अबायोटिक कंपोनेंट में क्यों है जो वायरस है, आप बताएंगे। 27 नंबर क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। आपको बता दूं ये प्रजनन नहीं कर सकते हैं, ये क्रिस्टली रूप में परावर्तित किए जा सकते हैं, ये कहते हैं ये इसमें वंशानुगत सामग्री नहीं पाई जाती है, इसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है। देखिए क्या होता है, वायरस को बायोटिक कंपोनेंट में रख के अबायोटिक कंपोनेंट में इसलिए रखा गया है क्योंकि ये क्रिस्टली रूप में परावर्तित किए जा सकते हैं। जब चीज़ों को आप क्रिस्टली रूप में परावर्तित करोगे, जैसे कांच है या अन्य चीज़ें हैं, तो वहाँ पे आपका जो वायरस होता है ये यहाँ पर अजैविक होने का लक्षण हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर एब्सोल्युटली राइट है, बिल्कुल सही है। पादप हार्मोन जो फलों को पकाने के लिए सहायता करते हैं, आप ये बताइए भाई फल कैसे पकते हैं? 28 नंबर का क्वेश्चन, आप बताएंगे फल कैसे पकते हैं।
फिर नहीं तो हम आपको हेल्प करेंगे कि फल का कैसे पकाया जाता है, किस तरीके से फल पकते हैं, उनके बारे में बताएंगे। इसका क्वेश्चन CTET में भी आता है, UPTET में भी आता है और मुझे लगता है कि ये MPTET में भी आ सकता है। पादप हार्मोन जो फलों को पकाने के लिए एक्चुअली इस्तेमाल किया जाता है आपका एथिलीन, ठीक है। एथिलीन में फलों को रखा जाता है। एथिलीन में जब फलों को रखा जाएगा तो ये एक गैस प्रोड्यूस करेगा जिसे हम कहते हैं एसिटिलीन गैस। क्या कहते हैं? एसिटिलीन गैस होती है। अब वो गैस जैसे जैसे प्रोड्यूस होगी वैसे वैसे वहाँ गर्मी पैदा होगी और गर, उस गर्मी के कारण फल क्या होंगे, पक जाएंगे। तो ये है फलों को पकाने का एक सही तरीका। आगे चलते हैं। स्वतंत्र रूप से भूमि में रहने वाला आवासीय जीवाणु जिसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है वह क्या है? क्वेश्चन नंबर 29। चलिए इसके बाद एक क्वेश्चन और आने वाला है, कोलेस्ट्रियम। तो यहाँ पर जवाब आएगा आपके पास ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन आएगा दोस्तों। स्वतंत्र रूप से भूमि में रहने वाला अवायवीय जीवाणु जिसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है, उसके लिए आपको चुनना था ऑप्शन नंबर वन। एक अंतिम प्रश्न, किस प्रकार का डीएनए कोशिकाओं में समान रूप से पाया जाता है? हालांकि देखिए जब आप डीएनए की बात करते हैं ना तो आपको वाटसन और किकरी की याद आती होगी, है ना। तो यहाँ पे डीएनए की जो संरचनाओं के बारे में अगर आप बात करेंगे तो वाटसन जो किकरी किकरी है, वाटसन क्रिक है जो, उन्होंने एक मॉडल दिया था डीएनए का, तो उनका नाम क्या था? वाटसन था। तो वो बी से स्टार्ट होता था। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं बी डीएनए की बात हम लोग करेंगे। इस तरीके से इस चीज़ को याद रख सकते हैं, इस तरीके से इस चीज़ को जुड़ सकते हैं आप लोग। तो बेहतर तरीके से एक नंबर आपका यहाँ पर कहीं भी नहीं जाने वाला है, ये चीज़ें आप लोग याद रखेंगे। तो ये क्लास यहाँ पर रोजाना होगी, शाम छः बजे होगी। कितने बजे लगती है आपकी क्लास? हिमानी जी, हिमानी जी ये शाम छः बजे चालू होगी क्लास। और एक्चुअली ये क्लास जो रहेगा ये थर्टी मिनट्स का ही रहेगा, ये थर्टी मिनट्स का ही रहेगा आपका, बहुत ज़बरदस्त रहेगा। कोई ना कोई आपको सब्जेक्ट इसमें पढ़ाया जाएगा जो ऑल टेट examination के पर्पज से होगा। हालांकि देखिए रात नौ बजे जब हम लोग आज जुड़ रहे हैं, रात नौ बजे जब हम लोग आज आ रहे हैं, रात नौ बजे जब हम लोग कनेक्ट हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं, तो वहाँ हम लोग डिस्कस करेंगे आज मैथ्स pedagogy. तो जरूर आइएगा आप सभी लोग मैथ्स pedagogy पढ़ने के लिए, बहुत धमाकेदार तरीके से हम लोग पढ़ेंगे वहाँ पर। और आज का दिन रहेगा जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप लोगों के लिए। काफ़ी आपको ऐसे मैथ्स pedagogy के हम क्वेश्चन कराने जा रहे हैं जो आ सकते हैं examination में, तो आप लोग रेडी रहिएगा। तो गाइस बहुत बहुत धन्यवाद आप तमाम लोगों का जुड़ने के लिए आज के सेशन से। Thank you so much for watching this video. और वीडियो को शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं, लाइक करें, शेयर करें इसे, और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर आप इस लोगों को सूचित करें कि ये क्लास अब यहाँ शाम छः बजे हो रही है।
तो आई होप आप लोगों ने अंडरस्टैंड किया सारी चीज़ें। तो ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, टेलीग्राम चैनल में जाना पड़ेगा, हम आपको वहाँ पे टेलीग्राम पीडीएफ दे देंगे। ये देखिए आप, ये हमारा टेलीग्राम चैनल खुला है। ये देखिए अभी जस्ट अभी आपका क्लास का नोटिफिकेशन मैंने दिया था, कितने बजे दिया था, बहुत पहले दिया था। ये देखिए बहुत पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचा दिया गया था। तो आई होप आप लोगों ने इस क्लास को देखिए, एक मैसेज भी मेरा यहाँ पर है और ये देखिए इस तरह का रिटर्न मटेरियल आपको पढ़ने के लिए आज मैंने दिया और ये सारी चीज़ें दी, पीडीएफ भी मैंने आज आपको प्रोवाइड की है। ये देखिए ये मैंने मिड डे मील के बारे में आपको बताया कि भाई ये मिड डे मील है। ये देखिए आप, ये हमारे टेलीग्राम पे मिलेगा आपको मिड डे मील। आ, पोषण के बारे में सारी जानकारी इसमें थी। तो ये सब चीज़ें हमने आपको बताई हुई है टेलीग्राम के माध्यम से, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखिए यूपीटेट का एक फुल नोटिफिकेशन का रिव्यू किया था मैंने कि कैसा नोटिफिकेशन आएगा क्या होगा, तो वो भी आपको हमने बताया था दोस्तों। तो thank you so much everyone. अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो शेयर करिएगा। शाम रात में मिलता हूँ नौ बजे एक और धमाकेदार क्लास में।